नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, आज जो काम भारतीय एयरफोर्स ने किया है वो काबिले तारीफ है, लेकिन अगर ये काम शायद पाँच छः साल पहले हो जाता तो भारत आज लड़ाकू विमानों की कमी से ना जूझ रहा होता। दरअसल आप में से जो लोग डिफेंस की खबरों को पिछले छः सात साल से फॉलो करते हैं, उन्हें याद होगा कि भारत ने अब से कई साल पहले एक डील निकाली थी। ये डील थी एमएमआरसीए डील, और इसके तहत भारत बहुत सारे लड़ाकू विमान खरीदने वाला था। बहुत सारे कितने? करीबन 114 लड़ाकू विमान। और आपको बता दूं कि एमएमआरसीए डील जब अनाउंस हुई थी तभी ये दुनिया का सबसे बड़ा रक्षा सौदा माना गया था। यानी कि इंसानों के इतिहास में आज तक कभी भी किसी भी देश ने एक साथ इतने सारे और इतनी ज़्यादा कीमत के हथियार एक साथ नहीं खरीदे थे। ऐसे में इस डील की काफ़ी ज़्यादा चर्चा हुई, लेकिन आपको बता दूं कि ये डील ना हो गई, एक रबड़ हो गई जो खिंचती ही चली गई। जब 2014 में प्रधानमंत्री मोदी की नई सरकार आई तो उन्होंने एक और डील निकाली, इसका नाम रखा गया एमएमआरसीए टू। जो पहली वाली एमएमआरसीए थी उसे स्क्रैप कर दिया गया, लेकिन नई सरकार ने 36 राफेल भी खरीद लिए, लेकिन आज तक ये एमएमआरसीए टू डील ही कंफर्म नहीं हो पाई है और इसका खामियाजा भुगतना पड़ रहा है भारतीय वायुसेना को, क्योंकि भारतीय वायुसेना के पास नए लड़ाकू विमान बड़ी संख्या में नहीं है। ऐसे में वो सोवियत युग के जो 1980 के दशक में खरीदे गए थे मिग 21 बाइसन जैसे लड़ाकू विमानों को इस्तेमाल कर रही है, जिन्हें फ्लाइंग कॉफिन कहा जाता है, यानी कि उड़ता हुआ ताबूत। और उसकी जद में हम हर साल अपने कई सारे पायलट खो देते हैं, क्योंकि जो मिग 21 है उन्हें आप सिर्फ म्यूजियम में ही रख सकते हैं। युद्ध लड़ना उनसे बहुत बड़ी बात है और ये तो हमारे पायलट की काबिलियत है कि वो अपनी काबिलियत के दम पर, अपनी योग्यता के दम पर जो उन्हें ट्रेनिंग मिली है उसकी मदद से इन्हें अब भी ऑपरेट कर रहे हैं। लेकिन अब भारतीय वायुसेना ने साफ कर दिया है कि हमें ना तो एमएमआरसीए टू चाहिए, ना ही कोई और चीज़ चाहिए, हमें सिर्फ चाहिए राफेल। हमारी प्लानिंग ये है कि 36 राफेल इस साल के अंत तक सारे के सारे हमें डिलीवर हो जाएंगे और हम चाहते हैं कि 36 का और ऑर्डर दिया जाए और उसके बाद 36 का और, जिसे मिलाकर टोटल 108 राफेल हमारे पास हो जाएंगे। उसके बाद हमें किसी भी देश से कोई भी लड़ाकू विमान खरीदने की जरूरत नहीं है, क्योंकि उसके बाद तक हमारा तेजस एम के टू खुद का बनकर तैयार हो जाएगा, भारत का एम का बनकर तैयार हो जाएगा। ऐसे में राफेल सबसे बेस्ट है और इससे फ़ायदा भी है। भारतीय वायुसेना यही तो सरकार को कह रही है कि भाई आप एमएमआरसीए टू के तहत 114 लड़ाकू विमान खरीदेंगे तो उसका प्रोसेस हद से ज़्यादा लंबा हो जाएगा। मान लीजिए कि एक साल तो लगेगा टेंडर निकालने में, फिर एक साल में जितने भी टेंडर में देश आएंगे उनके लड़ाकू विमान को वायुसेना इवेल्युएट करेगी। उसके बाद में सभी से प्राइस नेगोशिएट किया जाएगा तीसरे साल में। चौथे साल में जाते जाते कहीं पर डील की बात शुरू होगी और फिर पांचवें साल में ये डील होगी। उसके बाद दो साल लगेंगे उसकी डिलीवरी स्टार्ट होने में, लगभग सात साल लग जाएंगे। तब तक तो भारत का पांचवी पीढ़ी का लड़ाकू विमान एम का भी तैयार हो जाएगा। वहीं वायुसेना ये कह रही है कि राफेल खरीदने में सबसे बड़ा एडवांटेज है समय का, समय हमारा बचेगा। हमने सारी चीज़ें नेगोशिएट करके रखी हुई हैं, कितने का लड़ाकू विमान होगा, कौन सी उसमें मिसाइल होगी, हमारे हिसाब से क्या-क्या उसमें बदलाव करने चाहिए, सब कुछ पता है फ्रांस को, बस हमें उन्हें पेमेंट करनी है। इतना नहीं, फ्रांस ने तो ये भी कह रखा है कि अगर आप हमसे और छत्तीस लड़ाकू विमान खरीदेंगे तो थोड़ा और कंसेशन मिल जाएगा, थोड़ा और डिस्काउंट मिल जाएगा आपको। वहीं जो सबसे बड़ा पॉइंट है वायुसेना का वो ये है कि आप ही बताइए, क्या चीन और पाकिस्तान की सिचुएशन को देखते हुए भारतीय वायुसेना बिना लड़ाकू विमान के सात साल तक रह सकती है? आपको भरोसा है चीन सात साल तक भारत पर अटैक नहीं करेगा? मैं कहूँगा एक मिनट का भी भरोसा नहीं है। ऐसे में वायुसेना की बात यहाँ पर मान लेनी चाहिए और छत्तीस और राफेल का ऑर्डर दे देना चाहिए। पर्सनली एक बात मैं और ऐड करूंगा कि जब तक हमारा एमका तैयार नहीं होता तब तक राफेल भारत का मेन गार्ड होगा चीन को रोकने के लिए। ऐसे में राफेल जितना ज़्यादा बड़ी संख्या में भारत के पास हो उतना ही ज़्यादा चीन हमसे घबराएगा। हालांकि आपका इस पर क्या मानना है कमेंट करके जरूर बताएगा। साथ ही वीडियो को शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलेगा। Thank you very much for watching video.